नमास्कार मार्केट नमाद में आपका स्वागत है आप जो देख रहे हैं ये प्रेम नगर नगरा आठ का मेदान है और आठ के मेदान में आज से स्रीमद भागवात कता चालू हो गई है साथवी बंदना उपाद्याय कता बाचक है और सयुकर्ता आपके सामने है वोटिंग में और प्रेम नगर नगरा का जो इलाका है आठ का मेदान काफी परसों पुराना ये मेदान है प्रेम नगर नगरा का जहाँ पर हाट लगते चली आती है और इस हाट में सब कुछ मिल जाता है परदा आप देख रहे होंगे परदा लगाने से परदे में रहने दो परदा ना उठाओ और सूट का कपड़ा आप देख रहे होंगे ये सूट का कपड़ा मिल जाता है काफी सस्ता मिलता है काफी पुरानी हाट का मेदान है ये आप संगीत की आवाज देख रहे हैं ये संगीत की आवाज जो सुनाई दे रही है इसी पंडाल में कठा चालू होने यह है तोली देर में कठा चालू होने वाली है अभी सुवारम होना है एस हाट की खाजगयत है कि नमक से लेके मिट्टी तक मिल जाती है देख रहे होंगे हमने नमक का नाम लिया और सामने नमक हाजर हो गया हर चीज हाट के मेदान में मिल रही है काफी दू-दू से दुकानदार आते हैं अपनी दुकाने लेकर इस हाट में लगाने के लिए काफी पिरसे धाट है उसका कारण है कि यह छेत जो आप देख रहे हैं यह प्रेम नगर नगरा जासी का छित्र है और यहां पर सब रेलवे के करमचारी ज्यादा रहते हैं यहां पर आप देख रहा होंगे आवाज आ रहा है सो रुपै सो रुपै दिल्ली वालों का दमाका है मात सो रुपै में सो रुपै में चोर चुरा के नहीं देगा दर्जी सिलके नहीं देगा दर्जी तो नहीं सिलेगा मोची जरू बना के नहीं देगा यह बुंदिल गंड की बहुत प्रिस्द धाट का मेंदान है जहां पर हाट लगती है अगया बस यह देखते रहों क्या नहीं मिल रहा है पापड़ा आप देख रहे होंगे होली आने वाली है और गबर सोले फिल्म में पूस्ता है होली कब है होली कब है अब यहां गबर तो नहीं है लेकिन हाट के मैदान में जरूब पापड़ा होली का आइटम मिल रहा है हर आइटम 30 रूपए हर आइटम 30 रूपए पचास वाला आइटम 30 रूपए यह पचास वाला आइटम 30 रूपए इनकी आवा लगाने की जो अंदाज है यह आप देख रहा होंगे जिन से सियत बनती है वो फल हर प्रकार के आपको मिल जाएंगे महगाई के दोर में अरे-अरे चना भी आपको हाट के मेदान में दिखाते हैं जैसे पूरा खेत उखालके आगए हो आप देख रहे होंगे पूरा खेत उखालके है यह लेके आगए हाट की मेदान में क्योंकि सोच रहे होगे कि हरे चना है तो तोल में अच्छे भीग जाएंगे जब जे शूखेंगे तो उत्ता मार्जन नहीं मिलेगा एक किलो बीज के हैं चना छोले हरे हरे क्योंकि कच्छे बेचने से प्रोफिट ज्यादा हो रही है उने आप देख रहे होंगे ताजी कटल आती है हाट के मैदान में और इस समय कम आ रही है प्रोफिज़ कर दो कि प्रोफिज़ कर दो रही है